हेलो एवरीवन, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे poem a far cry from Africa written by Derek Walcott. Derek Walcott को एज अ राइटर मैंने डिस्कस किया हुआ है, आप वो वीडियो देख सकते हैं for the better comprehension of this poem. So एक चीज़ राइटर के बारे में मैं मेंशन करना चाहूँगा, वो इम्पोर्टेंट है कि राइटर की जो है उनकी अपनी पर्सनालिटी हाइफनेटेड थी, यानी फ्रेगमेंटेड थी, मिक्स्ड रेस या मिक्स्ड पर्सनालिटी थे। किस तरह? क्योंकि उनके जो एंसेस्टर थे वो ब्रिटिश और अफ्रीकन दोनों का मिक्स था। So he was kind of hyphenated personality. और ये आइडेंटिटी क्राइसिस के इश्यूज़ के साथ डील करते हैं पोइम्स में। आ, इनके जो पोइम्स है आफ्टर द स्टॉर्म, फिस्ट और a far cry from Africa, इनमें आइडेंटिटी के रिलेटेड इश्यूज़ भी आपको देखने को मिलेंगे। सो पोइम्स को डिस्कस करने से पहले मैं आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताना चाहूँगा पोइम का, जो कि इम्पोर्टेंट है for the comprehension of this poem, क्योंकि इसके पीछे हिस्टोरिकल uh, एक इवेंट है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इस पोइम का है जी माओ माओ मूवमेंट या माओ माओ अपराइजिंग कहा जाता है, जो कि केनिया में टेक्स प्लेस हुआ था 1952 टू 60 के दरमियान के बीच में। सो बेसिकली ये एक अपराइजिंग था, रिबेलियन मूवमेंट था। केनिया के जो लोकल्स थे, नेटिव्स थे, उन्होंने एक तहरीक चलाई थी against this colonialism, against the colonizers, Britishers के ख़िलाफ़, राइट। वो तंग आके, जुल्म ज़्यादती से तंग आके उन्होंने आवाज़ उठाई थी। सो पोइम को हम पोस्ट कॉलोनियल लेंस के थ्रू पढ़ेंगे, जिसमें कॉलोनाइज़र्स और कॉलोनाइज्ड और उनकी कॉलोनियलिज्म, ये सारे उस रिस्पेक्ट से पढ़ेंगे। सो पोइम के अंदर हम देखते हैं कि पोइट जो है निगेट करते हैं आइडिया ऑफ वायलेंस को, कि वायलेंस चाहे ब्रिटिशर्स के साइड से हो या लोकल नेटिव्स के साइड से हो, वायलेंस गलत है। ह्यूमन वायलेंस अगेंस्ट ह्यूमन या ब्लड शेड जो है ये दिस इज़ टोटली रॉन्ग। वो उस आइडिया को निगेट करते हैं। और at the end of the poem he is confuse, वो कंफ्यूज है कि वो किन का साथ दे दे, क्योंकि उसके अंदर जो है ब्लड है बोन दोनों की है, ब्रिटिशर की भी है और अफ्रीकन्स की भी है। सो वो कंफ्यूज है कि वो किन का साथ दे दे, कौन सा साइड चूज़ कर ले। So is a kind of a feeling of deep ambivalence and confusion regarding his loyalties. So ambivalence important postcolonial term है, kind of self contradictory feeling या मिक्स्ड फीलिंग को कहा जाता है। वो टर्म्स मैंने डिस्कस किए हुए हैं, आप वो वीडियो देख सकते हैं। सो बैकग्राउंड हम डिस्कस कर रहे थे, बैकग्राउंड ये है हॉरिफाइंग इवेंट्स जो कि टेक्स प्लेस हुई थी केनिया के अंदर 1950 में।
जो कि एक ब्रिटिश कॉलोनी थी उस वक्त की। ठीक है, माओ माओ अपराइजिंग, ये तो हमने समझा। Now line by line analysis देखते हैं पोइम का। So begin with the title significance. Title किस चीज़ की तरह रेफ़र करता है? अ फार क्राई। ये जो है एज ईडियम भी यूज़ हो सकता है। A far cry means something that is very far away, that is beyond your reach. ठीक है, सो ये रेफ़र करता है आइडिया को कि द इंडिपेंडेंस या freedom is far away from the Africans. और अफ्रीका जो है वहाँ पे फॉरेस्ट है, नेचर वाइल्ड लाइफ है, सो नेचुरल का इमेजरी, नेचर का इमेजरी हमारे सामने आता है इस टाइटल से। ठीक है, so it's a kind of metaphor for Africa. और ये भी एक और इंटरप्रिटेशन postcolonial टर्म्स में की जा सकती है इस टाइटल की, वो ये कि अफ्रीकन्स के ऊपर जुल्म ज़्यादती हो रही है, ऑपरेशन हो रही है, और वो जो आवाज़ निकालते हैं उनकी आवाज़ कोई नहीं सुनता, उनकी क्राइस जो वो जुल्म के जो रो, रोना धोना है उसको सुनने वाला कोई नहीं है। सो इस रेफरेंस से भी different interpretation postcolonial lens के थ्रू आप इसको इंटरप्रेट कर सकते हैं। So begin with the first stanza. First stanza के बिगनिंग के अंदर आप देख ले कि पोइम बिगन होता है एक सिंबल के साथ, विंड का सिंबल यूज़ हुआ है। कह रहा है a wind is ruffling the tawny pelt. So wind is a symbol है फॉर वायलेंस के लिए। सो अफ्रीका के अंदर वायलेंस चल रही है और अफ्रीका को वो कंपेयर कर रहे हैं एक ब्राउनिश स्किन एनिमल के साथ, वो काइंड ऑफ इसको इंटरप्रेट किया जाता है एज लायन, यानी लायन के साथ कंपेयर कर रहा है। कह रहा है beaten upon the blood streams of the veldt, यानी येल्ट वेल्ट, सॉरी वेल्ट जो है वो ग्रासलैंड है, एक जगह का नाम है, ग्रासलैंड है साउथ अफ्रीका में। वहाँ पे पूरी तरह ब्लड शेड से, ब्लड स्ट्रीम्स है, वायलेंस है, वॉर है, कॉर्पसेस आर स्कैटर, यानी लाशें इधर उधर बिखरी हुई है। ओनली अ वॉर्म, वॉर्म को वो जो है मेटाफर यूज़ करता है फॉर ब्रिटिश के लिए। Colonel of the carrion cries, colonel again ये पन के तौर पर वर्ड यूज़ हुआ है फॉर कॉलोनियल पावर्स के लिए। Waste no compassion on the separated dead, उनका इन जो मरे हुए हैं अफ्रीकन्स उनके ऊपर उनका कोई सिंपैथी नहीं है, कोई पिटी नहीं है, they do not feel for them. और जो मरना है डेड बॉडी से वो just a kind of figure है, स्टेटिस्टिकल डेटा तक महदूद है। ठीक है, कोई इंसानी जान की कोई कदर नहीं है। कह रहा है statistics justify and scholar sees the salience of the colonial policy. और यही कॉलोनियल, कॉलोनियल पॉलिसी का पार्ट है कि वो जो है कॉलोनाइज पीपल के लाइफ की वैल्यू नहीं करते, उसके लिए they are just figures and numbers, ठीक है। उसके ऊपर क्रिटिक, कॉलोनियल पॉलिसी के ऊपर क्रिटिक करते हैं। कहते हैं what is that to be the white child hacked in bed to savages expendable as Jews. So उनकी पॉलिसी में ये है कि जो दूसरे कॉलोनाइज्ड है या दूसरे नेशंस है उनको वो सेवेजेस समझते हैं, जैसा कि अफ्रीकन्स इस कॉन्टेक्स्ट में, और they are replaceable as Jews. Jews की तरह वो उनको कुछ नहीं समझते थे। जैसा कि आपने होलोकास्ट के बारे में आपको पता होगा, जब हिटलर ने वर्ल्ड वार टू के दौरान ज्यूस को, ज्यूस का मासेकर किया हुआ था, सो वही उसकी तरफ भी रेफरेंस जाता है। सो मज़ीद analysis अगर आप देखना चाहे तो डिस्कस करते हैं। इसके अंदर जो है सीन डिस्क्राइब करते हैं फर्स्ट स्टेंजा के अंदर, अ सीन इन अफ्रीका, वायलेंस का सीन, ठीक है। कह रहा है कि dead bodies of the people they are scattered in a paradise. Paradise यानी पैराडाइज को जो है काइंड ऑफ सिमिली है या मेटाफर है अफ्रीका के लिए, क्योंकि अफ्रीका नेचर नेचुरल और उसका, ठीक है, इसलिए पैराडाइज का वर्ड यूज़ किया है। So both the scholars and statistics sticks to the colonial policy and justify this dead bodies as facts and figures. यही इंसानी वैल्यू की कदर नहीं है, वो जस्ट फैक्ट एंड फिगर्स तक महदूद होके रह गए हैं। अगला स्टेंजा देखते हैं। अगले स्टेंजा में कहता है threshed threshed out by the beaters the long rushes break in a white dust of ibises whose cries have wailed since the civilization's dawn from the parched river or the beast teeming plain. Again यहाँ पे वो बात करता है कि एक बात तो कंपेयर करता है बीस्ट दूसरे एनिमल और बीस्ट और एनिमल के वायलेंस को। कहता है कि ये बात तो नॉर्मल है बीस्ट के लिए या दूसरे एनिमल्स के लिए कि एक एनिमल दूसरे एनिमल को हंट करे फॉर इट्स सर्वाइवल, ठीक है, लेकिन मैन हंटिंग मैन ये तो एक अनयूजुअल थिंग है। इंसान इंसान को कत्ल करे, हंट करे, तो ये एक अनयूजुअल थिंग है। कह रहा है the violence of the beast on beast is red, ये तो यूजुअल सी बात है और नेचुरल लॉ है, जबकि अपराइट मैन यानी अ क्रिश्चियन, ट्रू क्रिश्चियन मैन को कहा जाता है या ह्यूमन काइंड, सो मैन का वायलेंस अगेंस्ट मैन या मैन का मैन को हंट करना, मारना, ये तो अनयूजुअल है, ये नेचुरल लॉ के अगेंस्ट है। और ये है ह्यूमन ऑब्सेशन की बात करते हैं। Delirious as this worried beast his wars dance to the titan carcass of drum.
और ये काइंड ऑफ ऑब्सेशन बन जाती है ह्यूमन की कि वो ब्लड थ्रस्ट बनता है दूसरे लोगों को मार के, एंड रेफ़र करता है काइंड ऑफ कि उनको मार के उनके स्किन से ड्रम बनाना, ठीक है, of dead bodies of the white peace contracted by the dead. So in lines में पोइट क्या कहना चाहता है, सेकेंड स्टेंजा के अंदर ही shift the image of African wild life beast. So वही वो कंपैरिजन बीस्ट वाइल्ड लाइफ और एनी ह्यूमंस की लाइफ, और therefore the arrival of Africans and Europeans wild life existed. और एक और चीज़ ये थी कि ये कॉलोनाइजर्स ही है जिसने नेचर को ख़त्म किया अफ्रीका से, वहाँ से वाइल्ड लाइफ एंड जो ब्यूटी, नेचुरल ब्यूटी, सब कुछ, रिसोर्सेज सब कुछ उन्होंने आ, ले लिया। Describe as a hunt, hunting custom and violence and conquering is a sign of law of the jungle. ये कंकरिंग जो है उन्होंने जंगल का कानून अपना लिया कॉलोनाइजर्स ने। Man who call themselves a creature of divine, human being जो ख़ुद को अशरफुल मखलूक़ात समझते हैं, क्रिएचर ऑफ डिवाइन समझते हैं, वो इस तरह के काम करते हैं, वायलेंस करते हैं, दूसरों को किल करते हैं और जंगल का कानून अपनाते हैं, inflict pain on others like beasts. फिर आ जाता है आपके पास थर्ड स्टेंजा। थर्ड स्टेंजा के अंदर राइटर क्या डिस्कस करते हैं, राइटर डिस्कस करते हैं, कहते हैं again brutish necessity wipes its hands upon the napkin of a dirty cause. So यहाँ पे ब्रूटिश नेसेसिटी कहता है कि फॉर द ब्रिटिशर्स, उनकी जो कहते हैं वो ब्रिटिशर्स ये समझते हैं कि ये वायलेंस नेसेसरी हो गया है और वो इस तरह के कॉजेज जस्टिफिकेशन दे के अगेन नेपकिन रिप्रेजेंट करता है ब्रिटिश मैनरिज्म को, उनके मैनर्स को, और वो डर्टी कॉज पे अपना हाथ साफ करते हैं। A waste of our compassion is with Spain, again refer करता है सिविल वॉर इन स्पेन में, जिसमें गोरिल्ला फाइटर्स को तरफ रेफ़र करता है कि गोरिल्लास को कंपेयर किया गया है ब्लैक पीपल के साथ, वेयर एज सुपरमैन को कंपेयर किया गया है या मेटाफर है फॉर वाइट पीपल। कहता है I am who poison with the blood of both, और मैं जो है बीच का लड़का हुआ हूँ, पॉइजन हुआ हूँ, कर्स हुआ हूँ, काइंड ऑफ दोनों की, क्योंकि दोनों की ब्लड मेरे अंदर मौजूद है, मिक्स्ड पर्सनालिटी है या मिक्स्ड जो है रेस्ट है ब्रिटिश और अफ्रीका का राइटर हिमसेल्फ। वो बात हमने स्टार्टिंग में भी डिस्कस की थी, हिज हाइफनेटेड या फ्रेगमेंटेड पर्सनालिटी, और वो स्टांस नहीं ले पा रहा है कि किंग का साथ दिया जाए। Where shall I turn divided to the vain, I have been cursed The drunken officer of British rule. How choose between this Africa and English tongue. English language से भी मुझे लगाव है, मैं लिटरेचर लिखता हूँ, काइंड ऑफ एम्बिवेलेंस फीलिंग हो गई कि नहीं। ऑन द अदर हैंड जो वायलेंस वो काज करते हैं उसको भी मैं निगेट करता हूँ। So he is in kind of ambivalence state, confusion में है कि कौन सा साइड चूज़ किया जाए। How can I face such slaughter and be cool, how can I turn from Africa and live. और ये बात भी मेरे लिए मुश्किल है कि मैं अपना जो है होम लैंड है अफ्रीका, उससे दूर जाके मैं किस तरह जीऊँगा। सो ये पोइम यहाँ पे एंड होता है एंड थीम्स को आप देख लें, वायलेंस एंड कन्फ्लिक्ट है और आइडेंटिटी क्राइसिस है, रेस है और कॉलोनियलिज्म है। So this is all about this poem. Thank you for watching this video.